थांदला विकास खंड के ग्राम देवीगड में एक महिला को कथित विवाहित तर संबंद रखने के आरोप में गाउं वालों ने इंसानियत को शर्मसार करने वाली सजा सुनाएं गाउं के लोगों को जब पता चला कि इस यूती के एकिवक के साथ कथित अनेतिक संबंद है तो उन्होंने इसे गंभीर अपराद माना और उतर भारत की खाप पंचायतों की तरस पर यूती को बरबर सजा सुना दी सजा में कहा गया कि यूती को सारजनिक तौर पर पती को कंधे पर बैठा कर गाउं का चक्कर लगाना होगा एक बास सजा का हुक्म सुनाय जाने के बाद ताबर तोड उस पर अमर शुरू हो गया यूती को जबरन गाउंवालों के सामने पेश किया गया सेगडों लोगों की मौझूदकी में सस्राल पक्ष की लोगों नी यूती के पती को उसके कंधे पर बैठा का जुलुस निकाला इस दरान गाउं के कई लोग नाशते गाते हुए चल रहे थे महिला पर फप्तिया कसी जा रही थी इस घटना का वीडियो वाइरल हो गया है इस सिलसले में जाबवा के पुलिस अधिकशक विनित जेन ने कहा कि देवी गड की एक घटना सग्यान में आई है जिसमें गाउं के लोगों ने एक आदिवासी महिला का अनादर किया है वीडियो की जाज कर हम आरोपी लोगों के खिलाफ विदानिक कारवाई करेंगे अतिरिक्त पुलिस अधिकशक SGOP और थाना प्रभारी को पुलिस बल के साथ गाउं में भेजा गया है जाज की बाद आगे कारवाई की जाएगी जेन ने बताया कि फिलाल इस मामले में कोई शिकायत दर्ज नहीं की गई है